अयोध्या में राम मंदिर ट्रस्ट जमीन विवाद पर सियासत थमने का नाम नहीं ले रही। मामले का तूल लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसी कड़ी में अब कांग्रेस ने श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट क्षेत्र के द्वारा की गई जमीन खरीद की जांच सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की निगरानी में करवाने की मांग को लेकर राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजा है। कांग्रेस ने मांग की है कि जब तक मामले की उच्च स्तरीय जांच न हो तब तक ट्रस्टी चंपत राय और सदस्य अनिल मिश्रा को तत्काल ट्रस्ट से बर्खास्त किया जाए।
आज वही भारतीय जनता पार्टी के लोग, आरएसएस के लोग प्रभु श्री रामचंद्र के नाम को और उनकी आस्था से खिलवाड़ करने का काम किया है। उनसे उनके नाम पे चंदा करोड़ों रुपए बटोरा जा रहा है। पूरे देश से लोगों ने प्रभु श्री रामचंद्र में आस्था व्यक्त करते हुए करोड़ों करोड़ों रुपए चंदा दिया। प्रभु श्री रामचंद्र जी के भक्तों को साथ उनकी भावनाओं के साथ खिलवाड़ कर रही है। अनिल मिश्रा, चंपत राय, ऋषिकेश उपाध्याय और ट्रस्टियों में और भी जितनी खरीदारी हुई है, जो मंदिरों में जो भी इस ट्रस्ट के माध्यम से उसकी जांच की जाए उच्च स्तरीय।
अयोध्या के गांधी सभागार में नगर निगम बोर्ड की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में नगर निगम में शामिल 41 गांवों में कर निर्धारण और राजस्व वसूली की प्रक्रिया को निरस्त कर दिया गया। बैठक में कार्यकारिणी का गठन किया गया। बैठक के दौरान 41 गांवों के प्रस्ताव को पार्षद अशोक द्विवेदी ने उठाया, जिसका पूरे सदन ने समर्थन किया।
कि कोरोना काल के बाद ये पहली बार पार्षद सब लोग सदन में मिल रहे थे, तो कुछ नागरिकों की जो जनहित की समस्याएं थीं, कुछ टैक्स की थी, ये 41 गांव बढ़े हैं, उनके भी टैक्स को हम लोगों ने मुक्त किया है। उनका फिर से परिसीमन होगा, वार्ड बनेंगे, उनमें सुविधाएं दी जाएंगी, सड़क, नाली, बिजली, रोड लाइट, उसके बाद टैक्स का प्रोविज़न किया जाएगा। अन्य भी जनहित के मुद्दों पर पूरे सदन और जो हमारे सम्मानित पार्षद थे उनकी जो भी जनहित के मुद्दे थे उसको सहर्ष स्वीकार करके उस पर जल्द कार्रवाई का निर्णय लिया गया।
जो 41 गांव नए जुड़े हैं उनको हटा दिया जाए, उस पर से टैक्स हटा दिया जाए। तो मैंने अवगत कराया है माननीय सदन को कि जो बोर्ड का निर्णय होगा उसी के अनुसार टैक्स का इम्पोजिशन किया जाएगा। अगर कोई पूर्व में त्रुटि हुई है नगर निगम कर्मियों द्वारा तो उसको हम लोग विड्रॉ करते हैं और जब तक वहाँ डेवलपमेंट की एक्टिविटीज़ नहीं हो जाती तो जो जिस समय वर्तमान में जो शासनादेश है उसी के अनुसार कार्रवाई की जाएगी। किसी प्रकार का टैक्स नहीं लगाया जाएगा 41 गाँवों पर। जो सादतगंज से लेकर नया घाट तक है या अन्य जो मार्ग हैं जो चौड़ीकरण और निर्माण का कार्य है, इसको जिलाधिकारी महोदय के ही निर्देशन में कराया जाना है और जो तय प्रक्रिया है उसका निर्धारण शासन द्वारा किया जा चुका है और शीघ्र ही कार्य शुरू होगा।
अयोध्या में विवादित जमीन पर जबरन कब्जा करने का प्रयास करने पहुंचे दबंगों ने विरोध करने पर दूसरे पक्ष पर जानलेवा हमला कर दिया। हमले में दो लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए। पीड़ितों ने मामले में 4 लोगों के खिलाफ हमले का आरोप लगाया है। थाना कोतवाली नगर में पीड़ितों ने मामले की शिकायत दर्ज की है।
और न जिस शख्स से हम लोग का झगड़ा चल रहा था वो कागज़ वागज नहीं दिखाता है। और हमेशा ये कहा गया है कि कोतवाली तक भी बात पहुंची है, दरोगा साहब को भी अलीगढ़ को बताया गया है, मगर ये बदतमीज़ है ये, और ये हमेशा पैसे की धमकी देता है और मरवा देने की धमकी देता है। और अब जब उनको कल भी मना किया गया कि कल आप काम न लगाइएगा क्योंकि इस पर अभी न्यायालय का फैसला भी आना बाकी है, मगर ये दबंगई में कल भी सफाई करा रहे थे, मना करा, आज फिर सफाई करा रहे थे, ये एंगल लगाए थे, गड़वाने जा रहे थे, ईंटा गिरवाए थे। जब इनको मना करने गए हैं तो वहाँ इनके दो बेटे थे और चार अज्ञात अधर जो गमछा बांधे थे और बाप थे इनके। जब वहाँ पहुँचे तो इन लोगों ने लोहे का राड से हमारे पर अटैक कर दिया।
बार बार हम अपने पक्षी अलीम सुनार उनके बेटों को मना करते हैं कि न्यायालय से जो फैसला उसको माना जाएगा। ये बीच बीच में आके लड़ाई और झगड़ा करने की बार बार कोशिश करते हैं और मना करने पे आज भी वो हमारे भाई को और भांजे को मारिन है और उसकी FIR हमने दर्ज कराने की कोशिश की है। ठीक है, ये ज़मीन 31 डिसमिल की है जिसमें 1/2 अब्दुल हफीज़ साहब से ख़रीदी हुई है और इनने अलीम सुनार ने एक फर्जी दाखिल खारिज नजूल में कराई थी, 2016 को वो निरस्त हो गई। फर्जी मेरी जो कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे थे और उनने ईंटा गिरवा लिया था और उस पर मना करने पे हमारे भाइयों को उनने मारा।
अयोध्या में सोशल मीडिया पर पीएम मोदी को लेकर आपत्तिजनक पोस्ट के मामले में बीकापुर कोतवाली में मामला दर्ज हुआ है। पीएम मोदी पर टिप्पणी करने वाले युवक पर पीएम के पद को अपमानित करने और सांप्रदायिकता फैलाने का आरोप लगाया गया है। यह मुकदमा भारतीय राष्ट्रीय महासंघ की ओर से दर्ज करवाया गया है।
एक फेसबुक आईडी बनी है जो ऋतिक यादव बाहुबली अहिर के नाम पर फेसबुक आईडी बनी है और हमारे देश के प्रधानमंत्री का अश्लील फोटो बना करके वायरल कर दिया था और हमने एप्लीकेशन शिकायती पत्र लिखकर पुलिस क्षेत्राधिकारी से कार्रवाई की मांग की। पुलिस क्षेत्राधिकारी उस पर तत्काल कार्रवाई करने के लिए बीकापुर कोतवाली को आदेश किए, जिससे आज बीकापुर कोतवाली पुलिस द्वारा IT act में उस फेसबुक जो प्रधानमंत्री जी की फोटो वायरल किया गया था आपत्तिजनक, उस पर IT act के तहत आज कोतवाली पुलिस मुकदमा दर्ज कराया है।
मथुरा के चौमुहा विकासखंड के सहार निवासी परवीन करीब 25 वर्ष से गांव सहार में रह रही हैं। गांव में खुद का उनके पास अपना मकान तक नहीं है। वो किराए की जमीन पर पोखर के किनारे झोपड़ी लगाकर अपने बच्चों के साथ किसी तरह से गुजर बसर करती हैं। बेरोजगारी की वजह से आज उनका पूरा परिवार भुखमरी की कगार पर है। परिवार को अब तक गांव के प्रधान ने गांव में रहने तक के लिए पट्टे तक की जमीन नहीं दी। वहीं परिवार अब सरकारी मदद की आस लगाए बैठा है।
मैं है 18-19 साल स्थिति थी, मैं 18-19 साल है गए यही में।
ये झोंपड़ी कब गिरी थी? ये
ये झोंपड़ी आए गए खुद 8-10 महीने है गए।
8-10 महीने हो गए हैं।
हाँ, प्रधान से हमने कही है हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई है, फार्म भर के कर लेंगे।
आपके पति क्या करते हैं?
हमारे पति हलवाईगिरी करें, आप चार हैं,
बच्चे कितने हैं आपके? तो आपको कोई सरकारी योजना का लाभ नहीं मिला?
कुछ नहीं मिला। हमने कोई 10 बजे तो प्रधान फार्म भर दिए, सब काम कर लिए, मतलब हमें कोई लाभ नहीं मिला।
कोई लाभ नहीं मिला।
नहीं,
शौचालय भी नहीं मिला आपको?
कुछ नहीं मिला हमें, कुछ नहीं।
शौचालय भी नहीं बना घर पे?
देख देख के चले जाते हैं, कोई हमारे कोई सुनवाई नहीं है।